नमस्कार दोस्तों, मैं PANKAJ MEHRA एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel B R D English plus पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि सेंट्रल एयरमैन सिलेक्शन बोर्ड ने Airforce x ग्रुप और y ग्रुप के कैंडिडेट्स की जो exam डेट्स है वो ऑलमोस्ट फिक्स कर दी है। तो नया नोटिफिकेशन आया है आपके पास में exam date से related airforce X group Y group के लिए। तो मैं आपको exam date, नई जो exam date है वो बताऊँ, उससे पहले फटाफट से चाहूँगा कि आप वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो भी Airforce से रिलेटेड या navy से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो आपके पास में जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए अपन स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को, राइट। और जैसा कि मैं आपको बता दूं कि हमारे इस B R D English plus पे अभी हम लोग जो है प्रैक्टिस सेट्स कर रहे हैं, ठीक है। तो इन प्रैक्टिस सेट्स का भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। क्यों? क्योंकि अभी तक अभी तक मैंने नौ प्रैक्टिस सेट रिलीज़ किए हैं और हाल ही में यूपीएससी ने जो एनडीए का exam कंडक्ट करवाया है उसमें सिर्फ एरर पार्ट की बात करें तो उसमें एरर पार्ट चार जो है, चार एरर जो है हमारे नाइन प्रैक्टिस सेट्स में से आए हैं। तो आप कंटेंट पे विश्वास कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो में जो भी आपको इंग्लिश का कंटेंट प्रोवाइड करवाया जा रहा है, जो भी क्वेश्चन है, जो भी एक्सप्लेनेशन आंसर्स है, उनको आप बिल्कुल बेफिक्र होके समझ सकते हैं, ठीक है। वो बिल्कुल जेन्युइन है। आइए बढ़ते हैं हमारे exam date के नोटिफिकेशन की तरफ। तो हम लोग देखते हैं, जैसे ही अपन सेंट्रल एयरमैन सिलेक्शन बोर्ड की साइट पे जाते हैं तो हमको ऐसा देखने को मिलता है, और जो न्यूज़ है हमारे पास में दैट इज़ ये ये हमारे पास में है आपके पास में कि जो star zero one two thousand twenty ई परीक्षा जो थी that was earlier schedule in March, जो कि पहले मार्च में nineteen to twenty three of March को शेड्यूल की गई थी पहले, और that was cancelled due to the corona outbreak, ठीक है। कोरोना डिजीज़ के फैलने की वजह से उसको कैंसिल कर दिया गया था। फिर टाइम टाइम पे आपके पास अपडेट्स आ रही थी कि ये अक्टूबर में है, ठीक है। जैसे लास्ट आपके पास में आया था कि अक्टूबर में है, तो अब इन्होंने बोला है further due to various state protocols and lockdown restrictions, अलग अलग स्टेट्स प्रोटोकॉल और लॉकडाउन के रेस्ट्रिक्शंस की वजह से pan India online exam could not be conducted till date. तो आज दिन तक ये exam कंडक्ट नहीं हुआ है। और मेन चीज़ हमारे पास में efforts are being made to conduct star zero one two thousand twenty online exam in the first week of the November. तो दोस्तों ये आपके लिए काम की चीज़ है कि अब जो आपका exam शेड्यूल्ड है, ठीक है, वो कब है, फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर 2020। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपके पास में पचास से ज़्यादा दिन है आपके preparation के लिए, ठीक है। तो अभी तक आपको यही मानना है कि नवंबर के फर्स्ट वीक में हमारे exam हो जाएंगे, ठीक है। देखो बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी नहीं है अब के exam और ज़्यादा एक्सटेंड होगा, क्योंकि तीन चार बार ऑलरेडी एक्सटेंड हो गया है। आप देखेंगे कि दूसरे एग्ज़ाम्स भी कंडक्ट हो रहे हैं, जैसे एनडीए का कंडक्ट हुआ है, नीट जेई मेंस का है, ठीक है, नीट का है। तो आप देखेंगे exam गवर्नमेंट की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग कंडक्ट हो रहे हैं।
कैंडिडेट्स को और सेंटर सुपरवाइजर्स को कुछ सावधानियाँ बरती जा रही है, ठीक है। जैसे सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें, मास्क वगैरह पहने, यूज़ सैनिटाइज़र, ये सब। तो इस notice से सेंट्रल एयरमैन सिलेक्शन बोर्ड आपको सिर्फ ये इंटीमेट करना चाहता है कि आप इस चीज़ पे भरोसा कर सकते हो कि अभी आज के डेट में जो, आज के दिन में जो डेट फिक्स है Airforce exam के लिए, दैट इज़ नवंबर 20, ठीक है। फर्दर एक्सटेंड होगा या नहीं होगा ये बाद की बात है, लेकिन कैंडिडेट्स अभी आपके दिमाग में ये रखें कि नवंबर फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम हो जाएगा। तो मेरा आपसे ये कहना है कि आप इस टाइम को वेस्ट नहीं करें। 50 दिन बहुत होते हैं अगर आपने इस लॉकडाउन में नहीं पढ़ा है रिवीजन करने के लिए, ठीक है। And revision is the key to success, right. तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आगे इन्होंने कहा है relevant updates will be uploaded on the C A S B web portal, और ये आपको लिंक दे रखा है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड अगर कोई भी और आगे जो नोटिफिकेशन आएगा या फिर notice आएगा तो आपको वेबसाइट पे शो कर दिया जाएगा। So candidates are required to follow the web portal regularly. तो आप लोगों को सलाह दी जाती है कि आप रेगुलरली और ये जो वेब पोर्टल है ये आप देखें, एयरमैन सिलेक्शन का जो है, राइट। तो ये थी दोस्तों आपके पास में एग्ज़ाम से रिलेटेड न्यूज़ दैट आपका एग्ज़ाम जो है वो first week of first week of November में प्लान्ड है, ठीक है, नवंबर 20। तो आपकी आप अच्छे से तैयारी करें और आप सभी को एग्ज़ाम के लिए ऑल द बेस्ट, ठीक है। एक चैनल पे जो इंग्लिश के प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है उनको भी आप देखें, राइट। अब देखते हैं दोस्तों, एक आपके पास में एक कुछ स्टूडेंट्स के मेरे पास फ़ोन आया कि सर Airforce के एग्ज़ाम तो पहले से 3 और 4 अक्टूबर को शेड्यूल्ड है, ठीक है। तो दोस्तों ये अभी आया है, ये सुबह के, आज के सुबह के अखबार में था, और जो मैं आपको बता रहा हूँ कि नवंबर फर्स्ट वीक में आपके एक्स, एक्स ग्रुप और y ग्रुप के एग्ज़ाम हो जाएंगे। एक्स ग्रुप और y ग्रुप के एग्ज़ाम जो है आपके नवंबर में होंगे, ठीक है। और ये जो न्यूज़ आप देख रहे हैं स्क्रीन पे कि 3 और 4 अक्टूबर को होगी, तो दोस्तों ये आपका Afcat का एग्ज़ाम है, राइट। Afcat का एग्ज़ाम है। Afcat stands for Air Force Common Admission Test, Air Force Common Officer Test, और ये ऑफिसर लेवल एंट्री है, ठीक है। ग्रेजुएशन किए हुए बंदे क्वालिफाइड होते हैं इसके लिए, तो इससे आप ज़्यादा भ्रमित नहीं हो कि थर्ड और फोर्थ अक्टूबर को है, राइट। तो आपकी जो Airforce X group Y group की एग्ज़ाम है वो नवंबर में बिल्कुल प्लान्ड है। आप बिल्कुल तैयारी करते रहें, लगातार तैयारी करेंगे तो ज़रूर सफल हो जाएंगे, राइट। तो इस टफ कोरोना टाइम में आपको पढ़ के एग्ज़ाम क्रैक करके पोस्ट जो है वो हासिल करनी है, ठीक है। तो मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, और मैं यही चाहूँगा कि आप ये 50 दिन से ऊपर का जो टाइम है इसको यूटिलाइज़ करें। और इंग्लिश में, इंग्लिश में क्या, इसको कैसे रिवाइज़ करना है, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों अभी तक के लिए यही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।